नमस्का दोस्तो, बीई टाउन हर्ब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागते। दोस्तो, आज हमारे इस वीडियो में हम बात कने वाले हैं जुही चावला के जीवन के बारे में। तो दोस्तो विडियो स्टार्ट करने से पहले अपने इस चैनल को भी तक सस्क्राइब नी किया तो कौश फिले सस्क्राइब चरू कर दे और साथ में बेल ऐकन को सरो प्रेश कर देता कि अमारा वीडियो अब तक पहले पहुंचे तो चले दोस्तों बिना देकते हम फिडियो को स्टार्ट कते हैं तो दोस्तों जुही चावला वो एक भार्त्य फिल्म एक्ट्रेस, मॉडल और फिल्म प्रोडूसर है 1984 मिस इंडिया सौंधर या प्रोष्ट की वो विज्जेता है उन्होंने अपने एक एक्टिंग करियर में दो फिल्म फेर पुरसकर भी अपने नाम किया है उन्होंने बंगाली, पंजाबी, मल्यालम, तमिल, कनर और तेलोकुल लेंग्वेज में अपने फिल्मों के अलवा मुख्य रुप से हिंदी भासा फिल्मों में काम किया है वो 80-90 दशक की प्रसिद्ध एक्ट्रेस रह चुकी है साथ ही और अपने कोमेडिक समय और जीवन स्क्रीन पर वेक्टिट वकिले विशेस प्रसंसा प्राप्ते की है उनका जिन्म 13 नवंबर 1967 को लुध्याना पंजाब में हुआ उनके पिता पंजाबी और माता गुजराती है उनके पिता भारतियर राजस्व शेवा IRS के अथिकारी थे उन्होंने फोर्ट कॉन्वेंट स्कूल मुंबई से अपने श्कूले शिछा पूरी की है और एचार में विशेश नकता के साथ मुंबई के सीडन हम कॉलर्ज से शनातक की डिक्री हासिल की है पढ़ाई खतम करने के बाद उन्होंने साल 1984 में मिस इंडिया प्रत्योगीता में हिसा लिया और अपने खिताब को नाम किया साथी उन्होंने 1984 में मिस इंडिया प्रत्योगीता में सर्वस रेष्ट कोस्चूम पुरसकर भी जीता जुही चावला की साथी बिजनेस में जय मैता शेवी है और उनके दो बच्चे भी है अरजुन और ज्छानवी जय मैता और जुही चावला इंडियन प्रिमियर लीग टीम कोलकत्ता नाइट राइडर्स के सव माली के जिनोंने सारुखन के साथ अपनी कम्पनी रेड मीर्च एंटर्टेन्मेंट के तहुत भागीदारी की उनके भाई बोबी चावला लाल मीर्च एंटर्टेन्मेंट की CEO थे उन्होंने अपने करे के शुरुआत 1986 में फिल्म सुल्तान से की हलाकि ये फिल्म बोक्स ओपिस पर विफल रही इसके बाद 1987 में उन्होंने कंणर सिरिमा की फिल्म प्रेम लोक से की इसके बाद जुही को साल 1988 में फिल्म काया मत से काया मत तक फिल्म मेली और इस फिल्म में जुही के साथ आमीर खान के जोड़ी बड़े परदे पर नजर आई और फिल्म जबर दस्ट हीट साबित हुई और इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुरुकर नहीं देखा तो दोस्तो यही सफ़र था जुही चावला के जीवन के बारे में आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में लिखके जर बताएको पीड़े बसंद आई तो लाइक जरू कर दीजे और इस चैनल का अपना वी तक सब्सक्राइब नहीं कहा है तो जोड़ी सब्सक्राइब ज रुकादे